तो यहां पर हमारे पास बेसिक मैथमेटिक्स के सारे सेट्स हैं सेट 1, सेट 2, सेट 3 तो मैं अब्जेक्टिब पोर्षन का पूरा सुलूशन करने जा रहा हूं चले तो शुरू करते हैं इसका यह वीडियो अगर आपने अभी तक सीरेवलो यह चौनल इंश्ट्री सपोर्ट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल भी सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इसको सेर करें साथ ही हमारे जो डिस्क्रिप्शन सेक्षन है उसमें आपको हमारे एप्लिकेशन के लिंक मिल जाएगी जिसमें आप सेवन से लेके 12th क्लास तक का सब्जेक सब्सक्राइब फ्रिमें सकते जिए को सब्सक्राइबं और supply can नंबर्स बट्टा है तो प्रोड़क्ट ऑफ नंबर्स बट्टा है यह दोनों कट गया 156 समार अंसर हो गया नेश्ट को सफीडंट कर चलते हैं व Two इनके एरिया का रहा है तो साइट्स के का ratio का जो square होता है वो area का ratio होता है 4 का square 16 और 9 का square 81 option number D right answer है next question क्यों बढ़ते हैं तो जो हमरा next question इसके बीच का distance पुछ रहा है तो हम जब x1 minus x2 का यह x2 minus x1 का whole square plus by 2 minus by 1 का whole square का formula लगाते हैं इसका वो कितना होगा मैंने फॉर्मूला लगा लिया है से तो बी का value minus 4 minus 4 का square minus 4 into 2 into 3 तो मैंनस 4 का square 16 minus 4 त्रीजा ट्याल्व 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 ट्यूजा 24 तो यहां पर minus 8 इसका value है सेम question है और यहां पर देख सकते हैं यहां पर पुछ रहा है roots का जो है वो किस तरह का roots होगा तो जो इसके roots होंगे वो होंगे non-real ठीक है इसके roots होंगे वो non-real होंगे कैसे तो मैं बता देना चाहता हूं कि यहां पर भी देखिए इसके roots non-real होते हैं तो इसी के base पर मैंने इसको बना लिया अपने अगर अलग से भी निकालना है तो ड का value है अगर नेक्स कोई नेक्स को फेका गया है इसकी probability क्या है कि और नमबर मिले तो और नमबर भी 3 होते हैं 1,3,5 dice में और total होता है 6 तो 3 by 6 जो कटेगा तो हो जाएगा 1 by 2 फिर आंदे के का value पुछ रहा है जब यह को incident है यानकी एक साथ चला है तो 3 by 6 is equal to minus 1 बटा k ठीक है तो k का value हो गया यह 2 हो गया k का value minus 2 option number d राइट अंसर next question sign a cause से दोनों का value same होता है 45 degree पे अब देखें last से second term पूछ रहा है तो यहाँ पर देखें 3 बढ़ रहा है तो last से जो second term होगा उसमें 3 घटा देंगे 47 में से 3 गया 44 option number c बहुत ही simple सा question था total surface एरिया हमिया स्फेयर का हो गया 3 pi r square next question को बढ़ते है next question जो हमारा है the roots of the equation इतना are equal to equal में b a square minus 4 is 0 होता है तो b a square is equal to 4 a के बदले हो गया 1 और c के बदले c तो इसका answer हो जाएगा b a square बराबर 4c ठीक है यह का value 1 है अब यहाँ पर देखें इसका midpoint निकलना है तो दोनों को जोड़ देंगे minus 3 minus 3 minus 6 butter to minus 3 और जब इन दोनों को जोड़ेंगे minus 3 plus 3 तो हो next question के बढ़ते है question number 14 for a given distribution 100 observations the less than ogive and more than ogive intersect 58 और 50 ठीक है तो इसका median distribution का क्या होगा next question के बढ़ते है in the quadratic equation t square minus 16 the sum of zeros sum of zeros का formula होता alpha plus beta is equal to minus b बटा है तो इसमें तो b है ही नहीं यानिकि t का coefficient तो है ही नहीं ठीक है तो ठीक का coefficient नहीं है इसका मतलब 0 0 but a something का value 0 तो इसका answer जो हो गया 15 का वो हो गया 0 अब इसमें short type में किन-किन questions का solution चाहिए आप comment box में आ सकते हैं अगर अभी तक आपने CWH को subscribe नहीं किया तो subscribe करें अपने दोस्तों के साथ share करें अगर अभी तक आपने हमारे application को install नहीं किया तो application को install करें रिजल्ट section में जाकर आप result देख सकते हैं examination का जब result आएगा तो और आपको अगर social science के लिए important questions चाहिए तो इसमें social science का भी एक सेकर इबनिंग में बनाये जाएगा तो वहांसे आप social science का भी questions ले सकते हैं चलिके मिलते अपने नेक्ट वीडियो में सोचल साइंस के इंपोर्टेंट कोश्चन्स वहां से आप ले सकते हैं मिलते अपने नेक्ट वीडियो में